आनन्द हो प्रेम मंदीर ना आंगने विधिवत थाल पुल्यो होई एम एक शनगारेला त्रांस नी अंदर सुन्दर मजानी शुकंशिल वस्तुव मुखी ने त्राण भाईयो प्रेम मंदीर ना पगत्यां चड़या त्यारे मनमा आश्चरिय हतूं के दोड़क्या परिवारनी कंकोत्री अप्वा आविये छी है एम जारे फोन आवे होतो तो आज त्रोण देखतियो शुल आईने आवी रही है से पन सुन्दर मजानी कोतरनी वाड़ो एक मुट्टो त्रांस एनी अंदर भात भातनी वस्तुव और एने एक लाल कपड़ा ना बाजोठ उपर हाथमा जिम आनुपूरी ने जता होईये छाब लई ने जता होईये तेम त्रण भाईयोए प्रेम मंदीर नो प्रवेश करयों त्यारे एमनुँ हार्दिक स्वागत उमलकाती थायूं कारण के तेवोनो उत्साह तेवोना चहरा उपर नुस्मीटेम कई रही होँ हतूं कोई मंगल परिणै प्रसंधनी कंकोत्री लईने तेवो पधार्या छे आ कंकोत्री केवा प्रकार नी हती एतो फोटोग्राफ मां आप जोई शक्षों पण सूरत मां धोलकिया परिवारना बे दिक्राओ ना बे दिक्राओ ना लगन नो बो मोट उत्साव जेने तेवोए प्रेम उत्साव एवो नाम आपिवहतूं ए उत्साव थैरे हो छे तेने कंकोत्री आपवा सूरत थी जी जे फाइव लखेली इनोवा गाड़ी मां अत्रण मित्रों पधार्या आता के ओए घर पासे गाड़ी उभी राखी देकी खोली ने ए त्रांस नी अंदर बद्दू गोठवी उने बाजोट उपर मुक्यूं औने पची छाब भरी ने जता होई एम प्रेम मंदीर ना पगत्यां एक पची एक चड़्या आवता वेत तेवोए ए थाल और पन करयो औने सुन्दर मजाना फोटोग्राफ लिजा फोटोग्राफ ततकालिक सूरत मोक्ले आशे कारण के बेज मिनित नी अंदर सूरत थी धोड़क्या परिवारना राहूल भाई धोड़क्या नो फोन आवेओ आने तेमने अती विनंब्र भावे कयों कि अमें रूबरू नथी आवी शक्या एकले आप हमारू भाव भेरू नोत्रू शुकन साथे मोकलिये चीए तमारे अवश्य पधारवानू छे अने बदीज व्यवस्ता दोड़क्या परिवार करशे पन तमें अमारी साथे हशो एनी अमने खातरी छे आत्रणै मित्रो जे सुन्दर मंजानी कंकोत्री नो एक छाब मुकी गया ए प्रेम मंदीर ना दिवाडी अने नवा वर्ष ना पर्वने दिवसे तोकोना बहु मुट्टा आकर्षन नो केंदर बनी गयू आ ठाल मियंदर शू छे शू नथी तेनी चर्चा नथी करवी पर तेमा डादा दादीये लखेला सुन्दर मंजाना एक कंकोत्री ना ड्राप्ट नो उमारे आपनी समक्ष वांचन करवू छे जय श्रीकर्षन आपना कुटुम रूपी वडलानी लिल्ली छम डालियो पर नवतर संबंदोनी हवे बे नवी कूपल फूटी छे एने लाड कोड थी हाच्वी ने आपने हव ए आ वडलाने आ आमंत्रन ना थाल नी जेम लिल्लो छम राखवानो छे जोके पोतानाओने काई आमंत्रन होई खर पण आतो अमारा वालनो थाल छे तमने बधाईने जरा जुन्वानी लाक्षे पणा एके एक वस्तु जिवनने सोले कलाए सजावामा आजे एटलीज महत्वनी छे एने उप्योगमा लईने काळजे टाधक वल्षे जुना दिवसो यादावशे आ थाल मा पोताना पणानी मिठास छे आ रेश्मी रुमाल नीचे संतायला गिताजी प्रभूस मरण करावे एवी तुलसी नी माला राधा कृष्णनी मनोहर मुर्ती रगुवीरने प्रिय एवु चंदन धुप अखंड सवभाग्यना सुचक एवा चूडी चांडलो सिंदूर ने महेंदी एकाद खुणे थी डोकियां करतो अरीसो अने मजानी सोडम रेलावतो अत्तर हमारा प्रेम ने आशिरवाद नी खिशानी हो चे रुडो अउसर छे नेने मानवानू सवभाग्य आपनने मल्यू चे इहरक हैये मातो न थी एकले एज इहरक ने वहेंची ने बमनो करी देवो चे आ साथे ज नोतरा दिधाँ चे खुशियोनी आ सुगंध मां तमारी हाजनीना रंगो पूरी आशिसनी हेलियो वर्साववा आपना आगमननी वाट जोती आपना वडलानी एक जुनी डाल आपनी वाटे लिकितं अम्रत बा अने नाग जी दादाना जय स्वामी नारायन सुखर नी जेना माती सुगंध प्रक्टे छे सतच सुगंध थी जे आखी कंकोतरी मगमगे छे अने जेना एक एक शब्दनी अंदर लागनी चलके छे एवी आ कंकोत्री दादी दादाए पोते लखीने मोकली छे आ खास फिजिकली चेलेंज ने बालको ना त्वारा बनावेला हाथ कागल मा राजाना कोई दरखास तक्खत ना एक सुन्दर मजाना आमंत्रन निजेम आ कंकोत्री एथाड मा मुकुआमा आवी छे मित्रो अथके एटलू उमेरू के थाड मा खाली सुषक वस्तूओ मुकीचे उण न थी जे मित्रों आव्या एने थाल मा आगल पांच नागरवेलना पान लटकाव्या अने पांचे नागरवेलना पानने उपर पांच सुन्दर मजाना जिवन्त पुष्पो पन मुक्या अने पछी थाल और पन करेो छें परिनाई एटले के लग्ण ए अवश्य उच्साव छे उच्साहनो विशाई छे आपनी पासे आर्थिक संपत्तीनी जाहो जलाली होई तो पन पोते जेमा प्रवरुत थाए पोते जीनवत भणो रसले अने आमंत्रन माटेना कनकोतरी के थाल स्वरूपे कोई मूकले एवु ज वल्ले जमन्तु होई छे हाँ धनपतियों छे ए बहुज भपकादार एवी कंकोतरीयों अवश्य बारो बार बनावरावी ले छे पन आ धोलक्या परिवारना आंगने आवेला प्रेम उत्सवना साथे जोडेला काड माथी पन तमने हस्ताक्षरों ज मले छे चापेलों एक पन अक्षर न थी आ हस्ताक्षरों मा बनावेलू आ आक्खु एक सुन्दर मजानू गुरुंदावन आपणे घरे आविव होई एव आपनने लागे छे खास आवाद समाज समक्ष एटला माटे मुक्वी छे क्या आपणे भारतिय संस्कृतिनी वाटो करना रा लोकोए दि शुकनना चिन्दों ने फरी एक वार यात करीने प्रसंगने लिल्लो च्छम बनावो जोईये जया धोलक्या परिवार करी शक्यों छे अमें प्रेम मंदीर ना पुजारियो आ थाल मा आवेली कंकोत्रीने साधर स्विकारिये छिये अने नागजी दादा अने अम्रत्बाना चरणों मा प्रणाम करीने निर्विग्नम कुरुमे देव सर्वकारिये सु सर्वदा ये प्राठना करीये छिये अरियों जैशी क्रश्ना जैराम जी के नमस्ते जैराम जी की जैशी क्रश्ना, we feel extremely delighted and honored to invite you and your family to this auspicious wedding occasion of Dhruwalbhai and Ayushi bhabi, Darshilbhai and Jansi bhabi. presenting to you the unique wedding invites on the beach. Sabhagya Vataka, Garden of fortune and abundance. Let's explore and understand the remarkable, pure and beautiful world of Sabhagya Vataka, the treasure trove of tradition and love. At the heart of Sabhagya Vataka, you will find this magnificent marble tree with the divine Silver Idol of Radhakrishna. It signifies enduring strength and eternal love, that binds 2 souls together. just as the roots of the tree grow deep, may the love between the couple remain as pure as the love between the divine deities. Wrapped around the ideal is this colorful scarf representing a vibrant life filled with laughter, joy and different shades of togetherness. The mirror inside reflects the beauty of the couple and their love. It reminds us that love reflects in the eyes of those who share it. The bangles stand for the unbroken bond between two souls and together we can create music that resonates with love. The bindi inside signifies the awakening of the third eye, the third eye of wisdom. May the couple's journey be guided by wisdom and deeper understanding of each other. Next are the sandalwood dhup sticks. The sandalwood dhup sticks provide a fragrant reminder to keep the atmosphere around you pure and full of love. The sweet scent signifies the pleasant moment of the couple will share. The perfume bottle. The perfume bottle represents the fragrance of love that will fill the air whenever the couple is together. May their love story be sweet and as lasting as their favorite scent. And of course at the heart of it all is this wedding invitation card crafted sustainably inviting you and your family to witness the union of two beautiful souls in love. This card like the couple is at the heart of our celebration. Next the silver box that carries kum kum, a symbol of sacredness, purity and eternal flame of love that will burn in their hearts forever. The Srimad Bhagavad Gita. This is a timeless guide to duty, ethics and spirituality shaping the moral and philosophical fabric of Indian culture. The presence here emphasizes the importance of spirituality and faith in the couple's journey. We call this mala. These are sacred tulsi beads bind together in a thread. With every bead we take God's name and it helps us to get closer to God in life. Crafted with love. The sustainable handmade paper made by underprivileged school children embraces tradition while the heartfelt message from the grandparents adds a personal touch to the special occasion. These words are precious treasures passed down through generations reminding us of strength and tradition. Next is the Mehendi. Mehendi is a symbol of love and celebration. It adorns the hands with incredible designs and traditions. All these items are lovingly placed on a beautiful bronze Meenakari Thal representing the unity of the couple, the family and their traditions. The Srimad Bhagavad Gita is crafted with devotion and love, signifies the essence of Indian tradition. Each item here reminds us of virtues and values that bind us in a beautiful tapestry of life. With a heartwarming commitment, every element is sourced from underprivileged communities. The entire design is lovingly created by our family, adds a touch of compassion to the celebratory occasion. With this invitation, you are receiving a piece of love, tradition and a promise of beautiful journey ahead. We warmly invite you to join us as we celebrate love and union of two beautiful souls. Looking forward to see you all on this special day. Namaste, Jai Ram Jai Ki, Jai Shri Krishna.